Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vidya Mandir. तो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। आज के हमार हमारी क्लास का जो बेस है वो है जो सारे क्वेश्चन होंगे वो भारत की कृषि से संबंधित प्रश्न उत्तर, यानी कि जो भारत की कृषि है उससे रिलेट होंगे सारे क्वेश्चन। ठीक है, तो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। हमारी क्लास का आज फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति किस मामले में सर्वाधिक सफल रही है? इसमें क्या कह रहा है कि जो भारत में हरित क्रांति हुई वो किस मामले में सर्वाधिक सफल रही है? ए ऑप्शन ए है गेहूं व चावल, ऑप्शन बी है ज्वार व तिलहन, ऑप्शन सी है गेहूं व आलू, ऑप्शन डी है चाय व कॉफ़ी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, या, या वो मतलब कि गेहूं ये चावल। जो हरित क्रांति भारत में हुई वो किस मामले में सफल रही? वो गेहूं व चावल के मामले में सर्वाधिक सफल रही। Then next question है, किस राज्य को भारत का धान्य भंडार के रूप में जाना जाता है? कह रहा है भारत के किस स्टेट को भारत का धान्य भंडार के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है पंजाब, ऑप्शन सी है हरियाणा और ऑप्शन डी है छत्तीसगढ़। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, यानी पंजाब। भारत का धान्य भंडार के रूप में पंजाब को जाना जाता है। Then next question है, भारत में भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? कह रहा है कि हरित क्रांति का जनक जो भारत में किसे माना जाता है? ऑप्शन ए है जे एस थॉमसन, ऑप्शन बी है Norman Ernest Borlaug, option C है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। भारत में हरित क्रांति का जनक कौन? Doctor M S Swaminathan. Then next question है, भारत में वृहत पैमाने पर जूट की खेती किस नदी घाटी क्षेत्र में की जाती है? क्या कह रहा है, भारत में जो वृहत पैमाने पर जूट की खेती किस नदी घाटी में की जाती है? ऑप्शन ए है ब्रह्मपुत्र, ऑप्शन बी है दामोदर, ऑप्शन सी है गंगा और ऑप्शन डी है हुगली। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि हुगली। हुगली नदी घाटी है उस पर जूट की खेती की जाती है। ठीक है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है? फिफ्थ क्वेश्चन है, भारत में सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है? ऑप्शन ए है दार्जिलिंग, ऑप्शन बी है कूच बिहार, ऑप्शन सी है सी है जोरहट और ऑप्शन डी है नीलगिरी। तो बताइए भारत में सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है?
तो इसका राइट आंसर है option A Darjeeling. Then next question है, भारत में सबसे ज़्यादा चाय किस राज्य में पैदा होती है? वो कह रहा है सर, भारत में सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है? वो उसमें कोई स्टेट वगैरह नहीं, उसमें क्षेत्र पूछा, ठीक है। इसमें कह रहा है किस स्टेट में, ठीक है, कि भारत में सबसे ज़्यादा चाय किस राज्य में पैदा होती है। तो बताए, ऑप्शन ए है केरल, ऑप्शन बी है असम, ऑप्शन सी है तमिलनाडु, ऑप्शन डी है पश्चिम बंगाल। तो किस राज्य में भारत में सबसे ज़्यादा चाय पैदा होती है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, यानी कि असम। असम राज्य में सबसे ज़्यादा चाय पैदा होती है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस प्रदेश में सोयाबीन की खेती का सर्वाधिक क्षेत्रफल है? क्या कह रहा है कि किस प्रदेश में सोयाबीन की खेती का सर्वाधिक क्षेत्रफल है भारत में? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है पंजाब, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश और ऑप्शन डी है राजस्थान। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में सोयाबीन की खेती का सर्वाधिक क्षेत्रफल है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह राज्य कौन सा है जो गेहूं की खेती नहीं करता है? क्या कह रहा है कि इनमें से वो कौन सा स्टेट है जहां गेहूं की खेती, मतलब जो वो स्टेट जो है वो गेहूं की खेती करता ही नहीं है। ऑप्शन ए है कर्नाटक, ऑप्शन बी है महाराष्ट्र, ऑप्शन सी है पश्चिम बंगाल और ऑप्शन डी है तमिलनाडु। तो बताइए क्या वो इसका राइट आंसर क्या है? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। जो तमिलनाडु है वह वो तमिलनाडु जो स्टेट है वो गेहूं की खेती नहीं करता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक है? क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सा राज्य है जो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक है? ऑप्शन ए है गुजरात, ऑप्शन बी है महाराष्ट्र, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश और ऑप्शन डी है बिहार। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा राज्य है? ए, ऑप्शन ए राइट है, यानी कि गुजरात। गुजरात जो है, गुजरात राज्य मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्या बताना है कि इनमें से कौन सा सेंटेंस है जो कि गलत है? ऑप्शन ए है यह दुग्ध उत्पादों का सबसे बड़ा उत्पादक है। ऑप्शन बी है यह तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक है। ऑप्शन सी है यह मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक है और ऑप्शन डी है यह नमक का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो बताइए इनमें से कौन सा सेंटेंस है जो कि सही नहीं है, मतलब कि जो कि रॉन्ग है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, यानी कि जो गुजरात है यह तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक है, यह सेंटेंस गलत है। ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस खाद्य फसल का उत्पादन सबसे अधिक होता है? क्या कह रहा है कि भारत में खाद्य फसल, किस खाद्य फसल का उत्पादन सबसे अधिक होता है? ऑप्शन में ए है ज्वार, ऑप्शन बी है मक्का, ऑप्शन सी है चावल और ऑप्शन डी है गेहूं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर, यानी कि जो चावल है, भारत में चावल फसल का सबसे अधिक उत्पादन होता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस फसल के लिए पानी की अधिकता आवश्यक है लेकिन जमाव नहीं? क्या कह रहा है कि पानी मतलब उस फसल के लिए पानी, पानी की ज़रूरत तो ज़्यादा है लेकिन पानी का जमाव ज़रूरी नहीं है, तो वो कौन सी फसल है? ऑप्शन ए है मूंगफली, ऑप्शन बी है धान, ऑप्शन सी है जूट और ऑप्शन डी है चाय। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि चाय। क्या कह रहा है कि जो चाय की जो फसल होती है उसके लिए पानी बहुत ज़्यादा चाहिए, ठीक है, लेकिन पानी वो एक जगह इकट्ठा इकट्ठा हो जाए वो भी नहीं चाहिए, मतलब पानी चाहिए लेकिन उसका जमाव एक जगह हो ये नहीं चाहिए, ठीक है। तो किस फसल के लिए पानी की अधिकता आवश्यकता अधिकता आवश्यकता आवश्यक है लेकिन जमाव नहीं, तो वो चाय है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रांत में सोयाबीन खेती के अंतर्गत क्षेत्र सर्वाधिक है? क्या कह रहा है कि किस प्रांत में सोयाबीन खेती के अंतर्गत, जहां सोयाबीन की खेती अधिक होती है उसके अंतर्गत क्षेत्र सर्वाधिक है। ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी है महाराष्ट्र, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश और ऑप्शन डी है बिहार। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर है कि क्या कह रहा है कि मध्य प्रदेश में सोयाबीन की खेती है वो अधिक होती है, ठीक है, और मतलब अधिक सोयाबीन की खेती के लिए अधिक क्षेत्र है। क्या कह रहा है कि किस प्रांत में सोयाबीन खेती के अंतर्गत सर्वाधिक, मतलब क्षेत्र की कह रहा है ना वो कि खेती के अंतर्गत सोयाबीन की खेती के अंतर्गत क्षेत्र सर्वाधिक है, तो वो मध्य प्रदेश में है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? कि कौन सा जोड़ा है जो सही नहीं है, जो कि गलत है। ऑप्शन ए है तंबाकू, उसके साथ दिया हुआ है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी है केला महाराष्ट्र, ऑप्शन सी है आलू उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी है नारियल केरल। तो बताइए इसमें से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा।
तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि केरला महाराष्ट्र। ये जो युग्म है, यानी कि ये जो जोड़ा है ये ठीक नहीं है, ये गलत है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसल है? नकदी, इसमें क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसल है? ऑप्शन ए है बाजरा, ऑप्शन बी है मक्का, ऑप्शन सी है तंबाकू और ऑप्शन डी है धान। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर, यानी कि तंबाकू जो फसल है वो नकदी फसल है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? तो बताइए इनमें से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? ऑप्शन ए है कपास, ऑप्शन बी है मूंगफली, ऑप्शन सी है मक्का और ऑप्शन डी है सरसों। तो बताएं कौन सी फसल है जो कि खरीफ फसल नहीं है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि सरसों। जो सरसों फसल है वो खरीफ फसल नहीं है, खरीफ की फसल नहीं है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी यही है, निम्नलिखित में से खरीफ फसल कौन सी है? अच्छा, इसमें बताना है कि खरीफ फसल कौन सी है। उसमें क्या था, खरीफ फसल कौन सी नहीं है, तो उसमें क्या था, आ, सरसों नहीं थी। इसमें बताना है कौन सी खरीफ फसल है। ऑप्शन ए है चावल, ऑप्शन बी है गेहूं, ऑप्शन सी है जौ और ऑप्शन डी है सरसों। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि चावल। ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निम्न राज्यों में से किसमें तंबाकू की कृषि के अंतर्गत बृहत्तम क्षेत्र है? क्या कह रहा है कि भारत के निम्न राज्यों में से किसमें तंबाकू की कृषि के लिए अंतर्गत बृहत्तम क्षेत्र है? ऑप्शन ए है कर्नाटक, ऑप्शन बी है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी है गुजरात और ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि Andhra Pradesh. Then next question है, भारत किसका सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता है? क्या कह रहा है क्वेश्चन, ध्यान दे, क्वेश्चन ध्यान से देखो, भारत किसका सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता है? ठीक है, ऑप्शन ए है चीनी, ऑप्शन बी है धान, ऑप्शन सी है दलहन और ऑप्शन डी है कहवा। कहवा कॉफी को कहते हैं। ठीक है, तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, यानी कि दलहन। जो दलहन दलहन है वो भारत भारत का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता की फसल है, ठीक है, दलहन जो फसल है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? क्या कह रहा है? भारत में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? किसका? रेशम का। ऑप्शन ए है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी है असम, ऑप्शन सी है पंजाब और ऑप्शन डी है कर्नाटक। तो बताएँ भारत में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर बताइए इसका क्या होगा? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, यानी कि कर्नाटक। कर्नाटक जो है इसमें रेशम का सबसे अधिक उत्पादन होता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, फल उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? क्या कह रहा है? फल उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए है द्वितीय, ऑप्शन बी है तृतीय, ऑप्शन सी है चतुर्थ और ऑप्शन डी है प्रथम। तो बताए फल उत्पादन में, फल की कृषि में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि द्वितीय, द्वितीय स्थान पर है, ठीक है, फल उत्पादन में। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूट उत्पादन में सबसे प्रमुख प्रदेश कौन सा है? किसमें? जूट उत्पादन में सबसे प्रमुख प्रदेश कौन सा है? ऑप्शन ए है ओडिशा, ऑप्शन बी है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन सी है तमिलनाडु और ऑप्शन डी है केरल। तो बत, इसका राइट आंसर बताएँ। तो इसका राइट आंसर पश्चिम बंगाल है, यानी कि पश्चिम बंगाल जूट उत्पादन में सबसे प्रमुख प्रदेश है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक दाल का उत्पादन, दाल का उत्पादन कौन सा राज्य करता है? ये डबल टाइप किया हुआ है। भारत में सबसे अधिक दाल का उत्पादन कौन सा राज्य करता है? ऑप्शन ए है बिहार, ऑप्शन बी है राजस्थान, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश और ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। तो बताएँ भारत में सबसे अधिक दाल का उत्पादन कौन सा स्टेट करता है? बताएँ इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, यानी कि मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में जो है दाल का सबसे अधिक उत्पादन होता है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जिले में कॉफी का अधिक उत्पादन होता है? किस जिले में, डिस्ट्रिक्ट में पूछ रहा है ये, ठीक है। ऑप्शन ए है मैसूर, ऑप्शन बी है हुबली, ऑप्शन सी है बेल्लारी, ऑप्शन डी है कुर्ग। तो बताइए इनमें से कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसमें कॉफी का अधिक उत्पादन होता है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी यानी कुर्ग। कुर्ग डिस्ट्रिक्ट में कॉफ़ी का सबसे अधिक उत्पादन होता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत के संपूर्ण रेशम उत्पादन का आधा भाग उत्पा-, उत्पन्न करता है? क्या कह रहा है कि कौन सा स्टेट है वो जो भारत के संपूर्ण रेशम उत्पादन, जो कि भारत में, संपूर्ण भारत में कृषि, कृषि वो सॉरी रेशम उत्पादन होता है, जो भारत में रेशम उत्पादन होता है उसका आधा भाग वो स्टेट खुद ही उत्पन्न कर लेता है। ठीक है, तो वो कौन सा राज्य है ये पूछ रहा है। ऑप्शन ए है कर्नाटक, ऑप्शन बी है असम, ऑप्शन सी है पश्चिम बंगाल और ऑप्शन डी है जम्मू कश्मीर। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि कर्नाटक। कर्नाटक जो राज्य है वो भारत के संपूर्ण रेशम उत्पादन का आधा भाग खुद ही उत्पन्न कर लेता है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूट सबसे अधिक कहाँ होती है? कह रहा है कि जूट सबसे अधिक कहाँ होती है? ऑप्शन ए है कर्नाटक, ऑप्शन बी है बंगाल का डेल्टाई क्षेत्र, ऑप्शन सी है आंध्र प्रदेश और ऑप्शन डी है मुंबई। तो बताइए जूट सबसे अधिक कहाँ होती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि बंगाल का डेल्टाई क्षेत्र। जूट सबसे अधिक कहाँ होती है? बंगाल का डेल्टाई क्षेत्र। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन खरीफ फसल नहीं है? क्या कह रहा है, इनमें से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? ऑप्शन ए है मूंगफली, ऑप्शन बी है मक्का, ऑप्शन सी है सरसों और ऑप्शन डी है कपास। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी कि सरसों। सरसों खरीफ फसल नहीं है, ये क्वेश्चन पहले भी आया है और अब ये रिपीट हुआ है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है? क्या कह रहा है कि कौन सा शहर है जो कि अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है? Option A Ujjain, option B Solapur, option C Nagpur और ऑप्शन डी नासिक। तो बताइए कौन सा शहर है वो? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी कि नासिक। नासिक शहर जो है वो अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसल महाराष्ट्र में पैदा नहीं होती है? क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सी नकदी फसल है जो कि महाराष्ट्र में पैदा नहीं होती है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? ऑप्शन ए है रबड़, ऑप्शन बी है गन्ना, ऑप्शन सी सी है तिलहन और ऑप्शन डी है कपास। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, यानी कि रबड़ रबड़ जो फसल है वो महाराष्ट्र में पैदा नहीं होती है, नकदी फसल, रबड़ जो नकदी फसल है वो महाराष्ट्र में पैदा नहीं होती है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशा फसलें निम्नलिखित में से कौन सी है? क्या कह रहा है? रेशा फसलें निम्नलिखित में से कौन सी है? ऑप्शन ए है कपास मक्का तंबाकू, ऑप्शन बी है कपास सन जूट, ऑप्शन सी है सन कपास मक्का, ऑप्शन डी है जूट गन्ना अलसी। तो बताएँ रेशा फसलें निम्नलिखित में से कौन सी है, इसका राइट आंसर बताएँ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि कपास सन जूट, ये जो है ये रेशा फसलें हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरल राज्य विश्व भर में निम्नलिखित में से किसके संवर्धन के लिए जाना जाता है? क्या कह रहा है, जो केरल स्टेट है वो वर्ल्ड में किसके संवर्धन के लिए जाना जाता है? ऑप्शन ए है रबड़, ऑप्शन बी है गन्ना, ऑप्शन सी है गरम मसाले, ऑप्शन डी है चावल। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि गरम मसाले। गरम मसाले जो है वो उसके लिए केरल जो राज्य है वो विश्व भर में सन विश्व भर में संवर्धन के लिए जाना जाता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वह कौन सा राज्य है जहां आलू की प्रति हेक्टेयर पैदावार सर्वाधिक है? क्या कह रहा है कि भारत में वह कौन सा राज्य है जहां आलू की प्रति हेक्टेयर पैदावार सर्वाधिक है? ऑप्शन ए है तमिलनाडु, ऑप्शन बी है राजस्थान, ऑप्शन सी है पश्चिम बंगाल और ऑप्शन डी है पंजाब। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि पंजाब। पंजाब जो है वो आलू की प्रति हेक्टेयर पैदावार के वहाँ होती है, सर्वाधिक आलू की प्रति हेक्टेयर पैदावार सर्वाधिक कहाँ होती है? वो पंजाब में होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बागवानी से संबंधित है? क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सा है जो बागवानी से संबंधित है? ऑप्शन ए है स्वर्ण क्रांति, ऑप्शन बी है श्वेत क्रांति, ऑप्शन सी है ऑपरेशन फ्लड और ऑप्शन डी है हरित क्रांति। तो इनमें से कौन सी क्रांति है जो बागवानी से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा?
तो ऑप्शन ए इसका राइट है, यानी कि स्वर्ण क्रांति बागवानी से संबंधित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रांत में सोयाबीन खेती के अंतर्गत क्षेत्र सर्वाधिक है? क्या कह रहा है, किस प्रांत में सोयाबीन खेती के अंतर्गत क्षेत्र सर्वाधिक है? राइट आंसर बताएं। ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, पहले भी आया है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। ठीक है, द नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत में रबी की फसल नहीं है? क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सी भारत में रबी की फसल नहीं है? ऑप्शन ए है जौ, ऑप्शन बी है रैपसीड, ऑप्शन सी है जूट और ऑप्शन डी है गेहूं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा कि कौन सी फसल है जो कि रबी की नहीं है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी कि जूट। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? जो श्वेत क्रांति हुई थी उसका संबंध किससे है? ऑप्शन ए है बाढ़ नियंत्रण, ऑप्शन बी है मत्स्य उत्पादन, ऑप्शन सी है गेहूं उत्पादन और ऑप्शन डी है दुग्ध उत्पादन। तो बताइए इनमें से श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी कि दुग्ध उत्पादन। आप खुद ही देख लो कि दुग्ध, दूध जो होता है, दुग्ध, दुग्ध है, दूध, दुग्ध का मतलब क्या होता है? दूध। और जो दूध है उसका कलर क्या है? सफ़ेद। और यहाँ पे जो सफ़ेद है उसको क्या बोला गया है? श्वेत। श्वेत का मतलब सफ़ेद ही होता है। तो ये रिलेट हो रहा है आपस में। तो इतना अगर ना भी पता हो तो इतना हम वैसे ही तुक्का, तुक्के भी मारकर इसको राइट कर सकते हैं ना। इसमें तुक्का लग जाता है आसानी से कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है। श्वेत क्रांति मतलब भाई इसमें पूछा है श्वेत यानी कि सफ़ेद, इसमें ऑप्शन में ऐसा लग रहा है कि भाई दुग्ध आ गया तो शायद दूध, तो ऐसे हो जाता है। ठीक है, तो श्वेत क्रांति का संबंध किससे? वैसे हमें तुक्के वाले काम नहीं करना, हमें जो रियल है जो राइट है वो ही देखना है। तो हमें अपना याद करने में ही और उसको समझने में ही हमारी भलाई है। देन श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? इसका आंसर आ गया डी दुग्ध उत्पादन। ठीक है, हम पढ़ेंगे और हमारा पढ़ना ही सही है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? क्या कह रहा है? दुग्ध, दुग्ध, दूध, दूध उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए है प्रथम, ऑप्शन बी है द्वितीय, ऑप्शन सी है तृतीय और ऑप्शन डी है चतुर्थ। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन ए इसका राइट है, यानी कि प्रथम। जो दुग्ध उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? प्रथम, यानी कि फर्स्ट। ठीक है, द नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ था? क्या कह रहा है कि भारत में ऑपरेशन फ्लड, कौन सा ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन में, <clears throat> उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ पिचहत्तर ईस्वी, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी। तो बताएं भारत में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ था? इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि 1970 ईस्वी में। भारत में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ था? 1970 ईस्वी में। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कृषि से संबंधित नहीं है? इसमें कह रहा है कि कुछ कृषि से संबंधित नहीं है। ऑप्शन ए है हरित क्रांति, ऑप्शन बी है श्वेत क्रांति, ऑप्शन डी है सॉरी ऑप्शन सी है कृष्ण क्रांति और ऑप्शन डी है पीली क्रांति। तो इनमें से क्या कह रहा है, इनमें से ये बताना है कि कौन सा कृषि से संबंधित नहीं है। तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो ऑप्शन सी राइट है, यानी कि जो कृष्ण क्रांति है ये कृषि से संबंधित नहीं है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलाबी क्रांति, पिंक रिवॉल्यूशन, गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है मांस उत्पादन, ऑप्शन बी है खाद्यान्न उत्पादन, ऑप्शन सी है टमाटर उत्पादन और ऑप्शन डी है झींगा उत्पादन। तो बताइए इनमें से गुलाबी क्रांति, पिंक रिवॉल्यूशन किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि झींगा उत्पादन। जो झींगा उत्पादन है ये गुलाबी क्रांति से संबंधित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल क्रांति, राउंड रिवॉल्यूशन का संबंध किससे है? ऑप्शन ए है आलू उत्पादन, ऑप्शन बी है अंडा उत्पादन, ऑप्शन सी है शलजम उत्पादन और ऑप्शन डी है टमाटर उत्पादन। तो बताइए इनमें से गोल क्रांति यानी कि राउंड रिवॉल्यूशन का संबंध किससे है? इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि आलू उत्पादन। आलू उत्पादन, गोल क्रांति का संबंध आलू उत्पादन से है। राउंड रिवॉल्यूशन का संबंध किससे है? पोटैटो रिवॉल्यूशन, राउंड रिवॉल्यूशन का संबंध किससे है? आलू उत्पादन से।
Then next question है, नीलगिरी के पहाड़ी क्षेत्रों में किसकी खेती की जाती है? कह रहा है कि नीलगिरी के जो पहाड़ी क्षेत्र है उसमें किसकी खेती की जाती है? ऑप्शन ए ए है रबड़, ऑप्शन बी है कॉफ़ी, ऑप्शन सी है इलायची, ऑप्शन डी है चाय। तो बताइए नीलगिरी के पहाड़ी क्षेत्रों में किसकी खेती की जाती है? इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि कॉफ़ी। नीलगिरी के पहाड़ी क्षेत्रों में कॉफ़ी की खेती की जाती है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत में सर्वाधिक चाय उत्पादित करने वाला राज्य है। स्टेट बताना है, दक्षिण भारत में सर्वाधिक चाय उत्पादित करने वाला कौन सा स्टेट है? ऑप्शन ए है केरल, ऑप्शन बी है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी है तमिलनाडु और ऑप्शन डी है कर्नाटक। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी कि तमिलनाडु। जो दक्षिण भारत में सर्वाधिक चाय उत्पादित करता है वो कौन सा राज्य है? वो तमिलनाडु है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में गन्ने की खेती के अंतर्गत सबसे अधिक भूमि है? कह रहा है कि वो कौन सा स्टेट है जहां पर गन्ने की खेती के लिए, गन्ने की खेती के लिए सबसे अधिक भूमि है। ऑप्शन ए है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र और ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी कि उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में गन्ने की खेती के अंतर्गत सबसे अधिक भूमि है उत्तर प्रदेश स्टेट में, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों में से कौन काजू का मुख्य उत्पादक है? किसका? काजू का, ठीक है। कौन सा स्टेट है जो कि काजू का मुख्य उत्पादक है? ऑप्शन ए है केरल, ऑप्शन बी है कर्नाटक, ऑप्शन सी है गोवा और ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि केरल। केरल राज्य जो है वो काजू का मुख्य उत्पादक वाला राज्य है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी बागानरू फसल सबसे पहले शुरू की गई? क्या कह रहा है कि भारत में इनमें से कौन सी बागानरू फसल सबसे पहले शुरू की गई? ऑप्शन ए है रबड़, ऑप्शन बी है नील, ऑप्शन सी है कॉफी और ऑप्शन डी है चाय। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि नील। जो नील फसल है वो भारत में, नील बागानरू फसल है वो भारत में सबसे पहले शुरू की गई। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को भारत का चावल का कटोरा, राइस बाउल ऑफ इंडिया, क्या कह रहा है, राइस बाउल ऑफ इंडिया कहा जाता है? क्या कह रहा है, भारत में किस क्षेत्र को भारत का चावल का कटोरा कहा जाता है? ऑप्शन ए है उत्तर पूर्व क्षेत्र, ऑप्शन बी है इंडो गांगेय क्षेत्र, ऑप्शन सी है कृष्णा गोदावरी डेल्टा और ऑप्शन डी है केरल तथा तमिलनाडु। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा कि कौन सा क्षेत्र है जिसे भारत का चावल का कटोरा, राइस बाउल ऑफ इंडिया कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी यानी कि कृष्णा गोदावरी डेल्टा जो है वो उस क्षेत्र को क्या कहा जाता है? उस क्षेत्र को भारत का चावल का कटोरा यानी कि राइस बाउल ऑफ इंडिया कहा जाता है, कृष्णा गोदावरी डेल्टा के क्षेत्र को। ठीक है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्राकृतिक रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? क्या कह रहा है कि भारत में प्राकृतिक रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? ऑप्शन ए है कर्नाटक, ऑप्शन बी है तमिलनाडु, ऑप्शन सी है आंध्र प्रदेश और ऑप्शन डी है केरल। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी कि केरल। केरल जो है भारत में प्राकृतिक रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक रबड़ के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? कह रहा है प्राकृतिक रबड़ के उत्पादन में जो भारत का स्थान है वो भारत की पोजीशन वर्ल्ड में कौन सी है? ऑप्शन ए है चौथा, ऑप्शन बी है पांचवा, ऑप्शन सी है दूसरा या ऑप्शन डी है तीसरा। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि चौथा। भारत का जो, भारत की जो पोजीशन है वर्ल्ड में प्राकृतिक रबड़ के उत्पादन में वो कौन सी है? वो चौथी, चौथे, चौथी फोर्थ पोजीशन, चौथा स्थान है। ठीक है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीली क्रांति ब्लू रिवॉल्यूशन किससे संबंधित है? नीली क्रांति ब्लू रिवॉल्यूशन किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है कृषि से, ऑप्शन बी है मत्स्य उत्पादन से, ऑप्शन सी है नदियों की सफाई से, ऑप्शन डी है पर्यावरण से। तो बताएं नीली क्रांति किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर बताएं क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि मत्स्य उत्पादन से। ब्लू रिवॉल्यूशन नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन से है, मत्स्य यानी मछली, मछली उत्पादन से है। ठीक है, द नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? क्या कह रहा है, तंबाकू के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए है पहला, ऑप्शन बी है दूसरा, ऑप्शन सी है तीसरा या ऑप्शन डी है चौथा। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तंबाकू के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी कि तीसरा। भारत की जो वर्ल्ड में पोजीशन है तंबाकू के उत्पादन में वो थर्ड है, तीसरी पोजीशन है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय राज्य अग्रणी कपास उत्पादक है? क्या कह रहा है? भारतीय राज्य अग्रणी कपास उत्पादक कौन सा है? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन डी है गुजरात। तो इनमें से कौन सा राज्य है जो भारत में अग्रणी कपास उत्पादक है? तो राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी कि गुजरात। ठीक है, भारतीय राज्य अग्रणी कपास उत्पादक कौन सा है? वो गुजरात है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? क्या कह रहा है? जहां पर सबसे ज़्यादा गेहूं उत्पन्न होता है। ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है पंजाब और ऑप्शन डी है हरियाणा। तो इनमें से भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में गेहूं सबसे ज़्यादा उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय राज्य को चाय का उत्पादक राज्य नहीं माना जाता है? क्या कह रहा है कि किस भारतीय राज्य को, किस भारतीय स्टेट को चाय का उत्पादक राज्य नहीं माना जाता है? ऑप्शन ए है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन बी है छत्तीसगढ़, ऑप्शन सी है असम, ऑप्शन डी है केरल। तो 54 क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि छत्तीसगढ़। किस भारतीय राज्य को चाय का उत्पादक राज्य नहीं माना जाता है? तो छत्तीसगढ़ को चाय का उत्पादक राज्य नहीं माना जाता है। ठीक है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन खरीफ फसल नहीं है? इनमें से पूछा है कि इनमें से कौन सी फसल है जो खरीफ की फसल नहीं है। ऑप्शन ए है कपास, ऑप्शन बी है चावल, ऑप्शन सी है गेहूं और ऑप्शन डी है गन्ना। तो बताएं इनमें से कौन सी फसल है जो कि खरीफ फसल नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी कि गेहूं। गेहूं जो फसल है वो खरीफ की फसल नहीं है। द नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, आज की क्लास का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है? क्या कह रहा है कि भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन ए है तमिलनाडु, ऑप्शन बी है केरल, ऑप्शन सी है Maharashtra, option D C O sorry option D है कर्नाटक। तो भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है? तो बताएं इसमें राइट आंसर क्या होगा कि कौन सा स्टेट है जहां भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी उत्पन्न होती है? तो इसका राइट आंसर बताएं क्या होगा?
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी कर्नाटक। कर्नाटक में जो है भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी कर, उत्पन्न करने वाला स्टेट है। तो आज की वीडियो हमारी यही ख़त्म होती है। हमारी क्लास का लास्ट क्वेश्चन था ये। तो अगर आपको मेरी क्लास अच्छी लगी हो, मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, जिससे मेरी नेक्स्ट जो भी वीडियो होगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। Thank you watching my video. Please share, subscribe my channel. Thank you.